So hello guys and welcome back to a video जो आपको इस week YouTube पे सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा Yes I am talking about 59 banned Chinese apps in this video Indian government ने TikTok के साथ 58 other Chinese apps को banned किया इंडिया से और reason दिया है कि ये इंडिया की security पे खत्रा है और इस वीडियो में हम जानेंगी कि कैसे ये Chinese app आपके phone से आपका ही data चुरा के चाइना के सब्सक्राइब बेच सकती है और आपको पता भी नहीं चलेगा Well आप में से काफी सारे लोगों के जो ये सोचते कि ये apps है वो हमारा data कैसे चुरी करता है या फिर ये हम पे spying कैसे करता है तब वो microphone या फिर camera जैसे permission मांगते है और आप वो उसे permission दे देते है Now reality ये है कि TikTok या फिर UC browser या फिर hello कोई भी Chinese app हो उसे microphone या फिर camera या SMS किसी भी permission के ज़रूत नहीं है आपके phone में install होने के time पर पर फिर भी ये apps ये permissions मांगते है और हम उसे ये permission दे देते है अब problem यहाँ पर ये होती है कि as आपने ये permissions दे दी है microphone, camera या फिर SMS की तो ये application कभी भी microphone, camera, SMS या कोई भी ऐसी permission जिसकी उसे ज़रूरत भी नहीं है वो आपको पूछे बगएर यूस कर सकती है क्योंकि installation के time पर आपने ये सारी permission उस app को दे दी है और end में ये सारी permissions से जो data ही कटा होता है आपका photo है या फिर आपकी location है या फिर आपके SMS पर कोई sensitive information है वो सारी ये apps अपने चाइना वाले server पर ट्रांसफर कर सकती है और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि सिफ ऐसा नहीं है कि Android phones पर ही security का issue है इवन iPhone पर भी security breach होती है last week iOS 14 के release के बाद Jeremy Burge करके एक person ने इसने Twitter पर वीडियो अपलोड किया था जहाँ पर उसने दिखाया था कि कैसे TikTok है वो clipboard से data है वो iPhone से चोरी कर रहा है यहाँ पर पहले हम लोग समझ लेता है कि clipboard क्या है जब आप कोई भी text को एक app पर से copy करके दूसरे app पर paste करते है let's say आपने SMS gate किया है वहाँ से आप कोई number copy करते है और WhatsApp पर जाके आप paste करते है तो जो content होता है जो text होता है वो clipboard नाम की space होती है वहाँ पर temporary store होता है और जब आपको कहीं पर नमबर paste करना होता है तो वह application जैसे कि WhatsApp है वो clipboard अक्सेस करते है और वह नमबर वहाँ पर paste करते है तो आप बोल सकते हो कि clipboard है वो temporary एक space है जहाँ पर data store होता है और कोई भी application है वो clipboard के data को access कर सकती है now as you can see from the video की clipboard पे जो data होता है जब आप paste करते हो तब वो application clipboard का use कर रहे है बट यहाँ पे जो वीडियो में दिखाए दे रहा है कि जब user type कर रहा है टिक टोक में तब भी वो clipboard से data है वो paste कर रहे है जो कि एक बहुत ही scary चीज है so now आपको पता चल गया होगा एक basic idea आया होगा कि Chinese app ओ या फिर non Chinese app कैसे आपका data चुरा सकती है या फिर आपकी location details से आपके spy कर सकती है now I know आप में से काफी सारे लोग ऐसा सोचेंगे कि भाई हमारे phone में इतना important data नहीं है या फिर हमारा कोई इतना important documents नहीं है phone पे तो हमें इसे क्या फर्क पड़ता है बट ऐसा नहीं है गाईज अगर कोई app आपने download करके रखिए जिसमें आपने अपनी bank details डालिये या फिर आपके social media credentials उस पर है तो वो सारी चीजे वो hack हो सकती है चाइना के server पर या फिर out of India के server पर वो application सारा data वो भेज सकती है और फिर वो data आपका black market में बिखेगा और आपके साथ काफी सारे scam हो सकते है नाव imaging के कोई important person है या फिर कोई company है या फिर high ranking government official है और उनके phone में इस 59 app में से कोई app है और वो app उस पे spike कर रहे है या फिर data चुरा रहे है तो आप सोच सकते हो कि वो कि वो कितना बड़ा problem हो सकता है इंडिया के लिए या फिर कोई company के लिए या फिर कोई person के लिए तो हो स phone में इन में से कोई भी एक application है तो प्लीज अभी उसे uninstall कीजिए और uninstall करने से पहले आप अपना account है वो deactivate कर दीजिए या फिर delete कर दीजिए सारे data remove कर दीए और उसके बाद ही वो application आपके phone से delete कीजिए लेट से आपके phone में इन में से दो या तीन application है आपने install ने की pre-install हो की आई है आपने कभी use भी नहीं किया बट फिर भी उसे uninstall कर दीजिए क्योंकि government ने ये decision लिया है तो सोच समझ के decision लिया होगा and I think हमें अपने government के decision को fully support करना चाहिए और uninstall कर देना चाहिए इन सारी applications को now as a Indian यहाँ पे हम क्या कर सकते कि यह जो Chinese app 59 उसके जो alternate apps है Indian apps उसे हम support क कर सकते हैं उसे install कीजिए और उनको support कीजिए और उसके साथ साथ हम क्या कर सकते कि next time आप जब कोई भी app अपने phone पे install करें तो उसे permission देने से पहले check करें कि क्या वो permission देना उसे necessary है क्या अगर मैं इस app को particular camera की permission या SMS की या फिर location permission अगर नहीं दूंगा तो क्या वो app fully function करेग अगर वो permission देना ज़रूरी नहीं है तो फिर प्लीज वो app को permission मत दीजिए तो यह थे कुछ पार जो मैं इस वीडियो में explain किये कि कैसे Chinese app है वो हमारा data ही हमारे अगेंस use कर सकता है या फिर हम पे spy कर सकता है तो आप ये वीडियो आपने friends या family के साथ share कीजिए और उन्हें भी बताइए कि ये 59 apps जो government ने ban किये है वो अपने phone से delete कर दे और सुरक्षितर है well हम border पर जाके लड़तों नहीं सकते but हम government को support करके ये 59 apps को uninstall करके हमारा contribution जरूर दे सकते So guys that's it for today's video अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो please hit the like button अगर आप नहीं हो तो subscribe करें और definitely ये वीडियो अपने friends and family के साथ share करें ताकि उनको भी पता चले की future में ऐसी apps से कैसे अपने आपको और अपने data को secure रखना है and we'll see you guys in our next video have a great day